हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप लोगों का आपके अपने favourite channel Kritika BLLB में। और आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं एक नया सब्जेक्ट General English सेकंड का, जो कि ये सब्जेक्ट आपको मिल जाएगा LLB 6 Semester में और BALLB first and second semester में। इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे कुछ इसी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जहां से मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि आप लोगों के काफ़ी कमेंट भी आ रहे थे कि मैम English में क्या करें, English में कैसे पढ़ें, कहाँ से पढ़ें और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो अगर हम पढ़ लें तो उनको उनसे क्वेश्चन हमारा अच्छे से हो जाए, क्वेश्चन पेपर। ठीक है, तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। अगर आप उतने टॉपिक्स को कर लेते हो तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि अभी पिछली बार जो एग्जाम हुए हैं तो बहुत बच्चों की बैक भी लगी है, लेकिन वहीं पे कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जिनके बहुत अच्छे मार्क्स आए हैं English में। क्योंकि अगर English जो ग्रामर पोर्शन अगर वो आपका ठीक है, ठीक है, तो इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है, बहुत कुछ एक्स्ट्रा नहीं है, बस कुछ टॉपिक्स हैं जैसे लैटिन टर्म्स हो गया आपका, यही बस इसमें एक्स्ट्रा है, बाकी सब वही है जो आप लोग हाई स्कूल इंटर में ग्रामर पढ़े होंगे वही वाली है। ठीक है, चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, फिर आगे का जो भी डिस्कशन होगा आगे इस वीडियो में कर लेंगे। ओके, चलिए तो अब हम एक एक करके देखेंगे टॉपिक्स कि कौन-कौन से टॉपिक हैं और कहाँ से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक है वो आपका है लैटिन टर्म्स एंड फ्रेजेस। तो ये आपका चाहे LLB हो और चाहे BALLB, दोनों में ये लैटिन टर्म्स हैं और कुछ इंपॉर्टेंट लैटिन टर्म्स हैं जो, जिन पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाए हुए हैं, दो तीन वीडियो बनाए हुए हैं। ठीक है, तो इसमें क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाएगा कि जैसे आपके एग्जाम में एक, क्वेश्चन, एक लैटिन टर्म्स दे देंगे और उसका मीनिंग जो है चार ऑप्शन होंगे जिसमें आपको फाइंड करना होगा उसका करेक्ट मीनिंग क्या है। बस इसमें इत-, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे और ये बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा आप लोगों के लिए, क्योंकि अभी तक क्या होता था जब सब्जेक्टिव एग्जाम होते थे तो उसमें आपके चार लैटिन टर्म्स आते थे, चारों जो है एक एक नंबर के होते थे, जिनमें हर एक का मीनिंग आपको खुद से लिखना होता था, उसका मीनिंग और उसका एक, एक यूज़ भी लिखना होता था। ठीक है, लेकिन इस बार जब MCQ बेस्ड आपका एग्जाम होगा तो उसमें आपको चार ऑप्शन लिखे होंगे जिनमें आपका कोई एक करेक्ट आंसर होगा। तो अगर थोड़ा बहुत भी आप अगर, अ, लैटिन टर्म्स को पढ़ लेते हो तो वहाँ आसानी से आप अपने, अ, क्वेश्चन का आंसर फाइंड कर सकते हो। ठीक है, तो लैटिन टर्म्स में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, यहाँ से आपके काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो जो, अ, वीडियो जो मैंने इंपॉर्टेंट लैटिन टर्म्स बताए हैं उस वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग उसको एक बार चेक कर लो। ठीक है, और हाँ, जितने भी मैं ये टॉपिक बताऊँगी कि ये, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है उन पर मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करवाऊंगी। आज की क्लास जो है पहली क्लास है, ठीक है, इसी तरीके अगर आज का रिस्पांस अच्छा रहा, आज आप लोगों को क्लास अच्छी लगी और कुछ इससे हेल्प होगी, अगर आप लोगों को कुछ समझ में आएगा तो मैं आगे की क्लासें भी कंटिन्यू रखूँगी। ठीक है, मतलब ये कह सकते हो कि आगे की क्लासें जो हैं आप लोगों के रिव्यू पे, आप लोगों के कमेंट पे डिपेंड करती हैं। क्या फ़ायदा है कि मैं क्लासें बनाती जाऊँ, उससे आप लोगों को कोई हेल्प ना हो या कुछ समझ में ना आए। ठीक है, तो फिर वो भी देखना होता है। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं कौन सा है।
सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक आपका जो है डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, ठीक है। यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब ये नहीं कह सकते कि सिर्फ डायरेक्ट इनडायरेक्ट से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जितने हम आज आपको यहाँ पे टॉपिक बताएंगे उनसे मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिनमें एक आपका है डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी है, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्वेश्चन आ जाएगा, सिंपल एक क्वेश्चन लिखा होगा जो डायरेक्ट सेंटेंस लिखा होगा, अब उसको आपको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करना होगा, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन आएगा। मतलब ये मुझे इंग्लिश का पेपर जो आप लोगों का ये है, तो इसमें मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर आप लोग थोड़ा बहुत भी पढ़ लेते हो, मतलब जितना मैं बता रही हूँ अगर आप इतना कर लेते हो तो इतने अच्छे आपके नंबर आ जाएंगे कि आप सोचोगे कि बेकार में हम डर रहे थे इस सब्जेक्ट में। समझ जाओ इतना अच्छा सब्जेक्ट है, क्योंकि इसमें जो ग्रामर पोर्शन है वो तो आप लोगों को आती ही होगी, ठीक है। अगर ज़्यादा दिक्कत हो रही होगी तो अभी, अभी जो हम आगे क्लासें करवाएंगे तो उसमें हम आपको इसके रूल्स वगैरह कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता देंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई लेवल से नहीं आता है क्वेश्चन, इतने ज़्यादा हाई लेवल के नहीं होते हैं कि आपको दिक्कत होगी उसमें, ठीक है। तो दूसरा आपका टॉपिक क्या हो गया, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, और पहला क्या था, लैटिन टर्म्स एंड फ्रेजेस, ठीक है। लैटिन टर्म पे वीडियो बना रखा है और जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट है इस पर हम आगे वीडियो बनाएंगे। नेक्स्ट टॉपिक आपका है active and passive. Active passive से भी काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, जिनमें आपके सिंपल टाइप के जो एक्टिव पैसिव होते हैं बहुत ज़्यादा बहुत टफ नहीं आते हैं कि आपको बहुत अलग-अलग तरीके से रूल पढ़ना होगा, बहुत मुश्किल वाले नहीं आते हैं, आसान आते हैं, ठीक है। मतलब एक दो टफ रख देंगे लेकिन कुछ ऐसे भी रखेंगे जो आप आसानी से कर लो। तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट एक्टिव पैसिव वैसे तो बहुत बड़े टॉपिक हैं कि आप अगर कभी कोचिंग वगैरह गए होंगे या कॉलेज वगैरह में पढ़ाया होगा तो देखना इन टॉपिक को ख़त्म करने में महीनों लगा देते हैं, लेकिन हमें इतना एक्सप्लेन में नहीं पढ़ना है, हमें सिर्फ पास होना है, ठीक है, अच्छे नंबर लाना है। तो हमें बस इस तरीके से पढ़ना है, इनके कुछ रूल्स याद करने हैं कि डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाया कैसे जाता है, एक्टिव से पैसिव कैसे बनाया जाता है, ठीक है। कुछ हमें टेंसेज अच्छे से पढ़ने होंगे, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब्स वगैरह बस, और इससे ज़्यादा हमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इन टॉपिक के हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करवाएंगे आगे की क्लासेस में। अगला हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है वो है टेंस। टेंस से भी बहुत क्वेश्चन आएंगे। अब टेंस में किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे सी डैश कुकिंग फूड, ठीक है, यस्टरडे, यस्टरडे, तो ये आपका एक क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसमें ऑप्शन दे दिया, पहला जो आपका ऑप्शन है वो है इज, आपका बी नंबर ऑप्शन है आर, सी नंबर आपका ऑप्शन है वॉज, डी नंबर आपका ऑप्शन है विल बी, ठीक है। अब ये तो आपको पता चल गया होगा कि ये कंटिन्यूअस का सेंटेंस है, जो आपका आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस भी हो सकता है, पास्ट कंटिन्यूअस भी हो सकता है, फ्यूचर कंटिन्यूअस भी हो सकता है। अब आपको इसमें कैसे पता चलेगा कि इसमें हम फिल क्या करेंगे? I know बहुत बच्चों को इसका आंसर आ गया होगा, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मुश्किल ये क्वेश्चन नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत से बच्चों को करेक्ट आंसर ढूंढने में थोड़ी दिक्कत भी होगी। अब यहाँ पे आप सोच रहे होगे इज फिल करें कि वॉज फिल करें कि विल बी, क्या फिल करें। वो आर तो फिल नहीं कर सकते क्योंकि आपका जो सी है वो सिंगुलर सब्जेक्ट है, ओके।
तो यहाँ पर लास्ट में देखिएगा येस्टरडे लिखा हुआ है। अगर यहाँ पे टुमारो लिखा होता तो आप विल भी फिल करते, क्योंकि टुमारो से पता चल जाता है फ्यूचर टेंस की बात करी जा रही है। यहाँ पे टुडे लिखा होता तो आप इज फिल करते, क्योंकि वो प्रेजेंट टेंस की बात करी जा रही है। यहाँ पे लिखा है एस्टरडे, तो आपको टेंस जब भी हेल्पिंग वर्ब फिल करना हो तो लास्ट में एक बार ये चेक कर लेना कि टुमारो है कि येस्टरडे है कि आपका टुडे है, इससे आपको टेंस का पता चल जाएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद जब यहाँ से ना समझ में आए तो आप हेल्पिंग वर्ब के आगे वर्ब को देखना, अगर आईएनजी लगा है तो कंटिन्यूअस होगा, आप थर्ड फॉर्म लगी हुई है तो वहाँ आपका परफेक्ट होगा, ठीक है, या फर्स्ट फॉर्म लगी है तो आपका इंडेफिनिट भी हो सकता है। इस तरीके से आपको टेंस की जो है वर्ब फिल करनी होंगी। तो ये चलो आपका टेंस हो गया। अब हम नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं क्या है, कॉमन एरर्स। कॉमन एरर्स आप लोग जब सब्जेक्टिव एग्जाम दिए होंगे तो उसमें भी देखा होगा कि कॉमन एरर्स में किस तरीके से आता था। कभी-कभी पंद्रह नंबर का आ जाता था कॉमन एरर में कि डेफिनेशन लिखो और आपको कुछ कॉमन एरर को भी बताना होता था, इस तरीके से आता था कॉमन एरर। अब लेकिन यहाँ पे क्या आ जाएगा, आपको ऑप्शन दे देंगे, आपको सेंटेंस जैसे कि आपका कॉमन एरर वर्ब का भी हो सकता है या कॉमन एरर आर्टिकल का भी हो सकता है, स्पेलिंग का कॉमन एरर हो सकता है, किसी भी चीज़ का कॉमन एरर हो सकता है। जैसे अब एक जैसे कि एक सेंटेंस लिख देते हैं हम आपको, इससे आपको समझ में आएगा। He is a honest man. अब ये एक सेंटेंस है। अब इस सेंटेंस में आपको फाइंड करना होगा कि एरर क्या है। आप पढ़ोगे he is a honest man, आप सोचो कि ठीक तो है। अब यहाँ पे आपका ये दिमाग नहीं जाएगा कि आर्टिकल की मिस्टेक हो सकती है। आप सोचोगे कि एच से स्टार्ट हो रहा है, ऑनेस्ट की स्पेलिंग जो है एच से स्टार्ट होती है, और हमने पढ़ा है कि जो ए है तो वो कॉन्सोनेंट के पहले लगता है, एन जो है वॉवेल के पहले लगता है, तो एच जो है ये कॉन्सोनेंट तो यानी ठीक है। लेकिन नहीं, यहाँ पे दिक्कत ये है कि ये ये जो क्वेश्चन है ये आया था अभी पिछली बार, इसके पहले बार जो B L L B second semester का एग्ज़ाम हुआ था, जब सब्जेक्टिव हुआ था, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था एरर में ही, ठीक है। तो इसमें एरर क्या है कि जो ऑनेस्ट लिखा है एच से स्टार्ट हो रहा है, कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन प्रोनाउंसिएशन इसका क्या निकल रहा है, ऑनेस्ट, यानी आ साउंड जो है आ निकल रहा है, तो ये आ जो है ये साउंड क्या है आपका, एक वॉवेल है। तो यहाँ पे हम लोग जो ए है ये रॉन्ग है, यहाँ पे हम फिल करेंगे एन, ओके, ये आपका जो है करेक्ट है। तो इस तरीके से ये आर्टिकल का एरर हो गया। स्पेलिंग का भी एरर हो सकता है कि जैसे कि पीस और पीस दो अलग है, एक पीस मीन्स टुकड़ा होता है, एक पीस मीन्स शांति भी होता है, ये अलग अलग वर्ड हैं, लेकिन इनका मतलब प्रोनाउंसिएशन सेम है लेकिन स्पेलिंग का जो मीनिंग है वो अलग अलग हो जाता है, इनकी स्पेलिंग भी डिफरेंट है, स्पेलिंग का भी मिस्टेक आ सकता है। या फिर आपका प्रेपोजिशन का मतलब जितने भी टाइप के वर्ब, स्पेलिंग और आपका प्रेपोजिशन या कंजक्शन, इन टाइप का किसी भी तरीके का एरर आ सकता है, आपको फाइंड करना होगा। लेकिन मोस्टली जो आते हैं वो आपका जैसे वर्ब से आता है और आर्टिकल से आता है, ठीक है, और कभी-कभी स्पेलिंग से भी आ जाता है। चलिए इसके हम जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराएंगे तो वहाँ से आप लोगों का थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से हमको पढ़ना होगा। अगला जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो प्रेपोजिशन है। ये प्रेपोजिशन वैसे तो LLB 6 Semester में अगर जो सिलेबस है उसमें देखना प्रेपोजिशन मुझे लगता है कि शायद नहीं दिखा होगा, लेकिन प्रेपोजिशन से आपके क्वेश्चन आते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और क्वेश्चन टैग लिखा होगा, जो BLLB 2 Semester का सिलेबस देखना उसमें क्वेश्चन टैग लिखा होगा, लेकिन क्वेश्चन टैग से कम क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और प्रेपोजिशन जो है आपका इंपॉर्टेंट है, फिर चाहे वो LLB 6 Semester हो या फिर L, BLLB हो, ठीक है, दोनों में इंपॉर्टेंट है। ये जितने भी टॉपिक हैं अभी आप लोग देख रहे हो, ये LLB में भी सब्जेक्ट हैं और टॉपिक हैं और BLLB में भी टॉपिक हैं, ठीक है। तो आप दोनों लोग के लिए इंपॉर्टेंट हैं, आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा आज की क्लास मैं काफ़ी कुछ इसमें इंपॉर्टेंट बताने वाली हूँ। अगला टॉपिक हमारा आता है translation. Translation Hindi to English और English टू हिंदी। तो आपका जो, एक मिनट रुकना, इसको थोड़ा सा इरेज कर देते हैं हम। जो आपका BLLB है तो BLLB में BLLB 2 Semester में आता है English टू हिंदी, ठीक है, और BLLB 1 Semester में आता है हिंदी टू English. लेकिन LLB में दोनों आता है, L L, English to Hindi और हिंदी टू English, ठीक है। और अभी तक आपका जो सब्जेक्टिव एग्जाम होता था उसमें क्या होता था, एक लंबा सा 15 नंबर का पैराग्राफ दे देते थे और उसको आपको ट्रांसलेट करना होगा, ठीक है। तो उसमें थोड़ा आसान भी ये रहता था कि हम उस पूरे पैराग्राफ को पढ़ते थे तो हमें टेंस का आइडिया हो जाता था कि पूरा पैराग्राफ जो है किस टेंस में, पूरी स्टोरी जो है पास्ट में है कि प्रेजेंट में है, मतलब काफ़ी कुछ आइडिया हो जाता था। लेकिन अब जो हमारा MCQ बेस्ड जो एग्जाम होगा तो उसमें क्या होगा, एक सेंटेंस दे देंगे केवल। अब हिंदी का है तो एक हिंदी में लाइन लिख देंगे, अब उसको आपको English में ट्रांसलेट करनी होगी। English में है तो English का एक सेंटेंस लिख देंगे, उसको हिंदी में ट्रांसलेट करना होगा। अच्छी चीज़ ये है कि चार आपको ऑप्शन दे देंगे, उन्हीं में आपको एक बताना है। मतलब इसमें बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है या बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना है, आपको थोड़ा स्मार्टली पढ़ना होगा, ठीक है, कि अगर आपको ऑप्शन दे दें तो आप ये बता सको कि इसमें करेक्ट क्या है। समझ में आया? तो चलो अब आगे देख लेते हैं। अब इतना तो समझ में आ ही गया होगा कि ये टॉपिक कौन-कौन से इंपॉर्टेंट हैं। अगर बस अब इतने टॉपिक पढ़ लेते हो तो आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। बहुत से बच्चों के एक सवाल रहते हैं कि मैम आप हमें वो टॉपिक बता दीजिए जिनको हम पढ़ लें तो हमारी बैक ना लगे, क्योंकि काफ़ी बच्चों की इस बार बैक भी लगी थी BLLB 1 Semester की जब ऑब्जेक्टिव एग्जाम हुए थे English में खास करके। कुछ बच्चे तो बोलते हैं मैम क्या English का पेपर हिंदी में नहीं होता है क्या?
तो मतलब ऐसे ऐसे भी बच्चे हैं जिनको English से इतना डर लगता है, तो मैं स्पेशली उन्हीं के लिए वीडियो लेके आई थी कि जो बच्चे डरते हैं, जिनको लगता है कि कहीं बैग ना लग जाए, तो आप लोग परेशान ना होइएगा। मैं इतना आपको क्लासों में करवा दूंगी कि आपकी बैग तो नहीं लगेगी, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। हाँ, लेकिन आपको पढ़ना भी पड़ेगा। अब ऐसा नहीं कि मैंने जो वीडियो बना दी है बस आप वीडियो देख लो, कुछ खुद से मेहनत ना करो, तो फिर जाहिर सी बात है अब उसमें हम भी नहीं कुछ कर सकते हैं। तो चलो अब आगे कुछ देख लेते हैं, कुछ है। अब इसमें जो हमारा टॉपिक है, जितने भी हमने सात टॉपिक बताए हैं, अब इनको एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। अब वो नई नई क्लासें भी हो सकती हैं, मतलब अलग अलग क्लासें भी हो सकती हैं। आज हम फर्स्ट क्लास में देख लेते हैं कितना हम कर पाते हैं, ठीक है। बाकी का जो है हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। तो जो हमारा पहला टॉपिक आता है लैटिन टर्म्स एंड फ्रेजेस, ठीक है। लैटिन टर्म्स एंड फ्रेजेस से किस तरीके से क्वेश्चन आएगा, एक हम क्वेश्चन का एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें आपका एक लैटिन टर्म्स है मीन्स रिया। मीन्स रिया का आपको मीनिंग बताना है। ये चार आपको ऑप्शन दे दिए गए हैं, चार ऑप्शन में कोई एक ऑप्शन इसका करेक्ट है। अब आपको बताना है कि कौन सा इसमें करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो जैसे कि पहला आपका जो ऑप्शन है इन रियलिटी, तो इन रियलिटी जो है एक लैटिन टर्म्स होता है डी फैक्टो, इसका मीनिंग होता है, डी फैक्टो का मीनिंग होता है इन रियलिटी या इन फैक्ट, ठीक है। अगला जो आपका वर्ड है ये आपका है ऑफ द लॉ, ठीक है। ऑफ लॉ जो है ये आपका डी जुरे, डी जुरे एक लैटिन टर्म होता है, उसका मीनिंग है, तो यहाँ पर ये भी नहीं है इसका ऑप्शन। अगला है, नेक्स्ट है आपका गल्टी एक्ट। गल्टी एक्ट जो है ये किसका है, ये आपका एक्टस रियूज। एक्टस रियूज जो है ये भी आपका एक लैटिन टर्म्स है, उसका जो है ये मीनिंग है गल्टी एक्ट। अब आपका नेक्स्ट है मेंस रिया। मेंस रिया का मीनिंग क्या होता है, गल्टी माइंड। तो करेक्ट आंसर आपका सी है। तो मैंने तो आपको याद कराने के लिए अलग अलग लिखे हैं, जैसे डी फैक्टो का एक मीनिंग लिख दिया था, एक डी जुरे का और एक एक्टस रियूज का। लेकिन आपके एग्जाम में थोड़ा इस तरीके से नहीं आएगा, वो इस तरीके से आएगा कि आप कंफ्यूज हो जाओगे कि गल्टी माइंड था कि गल्टी एक्ट था कि गल्टी आ, कुछ और था, मतलब इस तरीके से देंगे थोड़ा कि आप कंफ्यूज हो जाओ। लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा कि मीन्स रिया का मतलब होता है, इसका मीनिंग होता है गल्टी माइंड, और एक्टस रियूज का मीनिंग होता है गल्टी एक्ट। अगर एक बार कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया, थोड़ा बहुत आपने अच्छे से देख लिया है, तो फिर आपको दिक्कत नहीं होगी। आप आंसर देखते ही टिक कर दोगे कि इसका ये करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब जो आपका ये लैटिन टर्म्स है इसको मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन में नहीं करवाऊंगी क्योंकि टाइम भी कम है आपके। हो सकता है कि आपके दिसंबर तक एग्ज़ाम हो जाए। वैसे न्यूज़ तो आई थी कि दिसंबर के फर्स्ट वीक से आपके एग्ज़ाम होंगे, लेकिन जैसा कि आज अभी बाईस तारीख है, अभी तो कोई न्यूज़ नहीं आई है, ना कोई डेट शीट वगैरह आई है, तो हो सकता है कि आपके दस दिसंबर के आसपास एग्ज़ाम हो, ठीक है। तो फिर भी टाइम कम है, मुझे और भी वीडियोस बनाने हैं, जैसे आपका कॉन्ट्रैक्ट की भी प्लेलिस्ट अभी अधूरी पड़ी है, कॉन्स्टिट्यूशन और इंटरनेशनल लॉ भी, मुस्लिम लॉ के भी कुछ क्वेश्चन जो हैं करवाने, काफ़ी टॉपिक ऐसे हैं जो पड़े हुए हैं। मैं सोच रही हूँ कि मैं उनके भी कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दूँ, इसीलिए मैं लैटिन टर्म्स पे कोई स्पेशली वीडियो नहीं लेके आऊँगी क्योंकि इन पे मैंने ऑलरेडी बना दिए हैं, आप लोग उनको पढ़ लेना। उसी में इस एग्जाम्पल भी मैंने करवा दिया है, इस तरीके से आपके एग्जाम में जो है लैटिन टर्म्स के आएंगे। लेकिन मैं बाकी जो English में ही क्लासें लेके आऊँगी उनमें हम बाकी के जो मैंने छः टॉपिक और बताए हैं उनके वीडियोज़ में उनके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेके आऊँगी, ठीक है। तो चलिए आगे देख लेते हैं आगे क्या है। अब हम अगला टॉपिक जो हमारा होगा डायरेक्ट इनडायरेक्ट। अब हम इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है, कि किस तरीके से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे हमारे एग्जाम में, ओके। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट बात कि आ, मैं कभी-कभी वीडियो में भूल जाती हूँ ये बताना कि वीडियो की जो पीडीएफ है वो उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होती है, मैं बताना भूल जाती हूँ अक्सर, तो आप लोग याद रखिएगा, मैं अगर कभी ना भी बताऊँ तो हर एक वीडियो के आप लोग डिस्क्रिप्शन में चले जाया करो, वहाँ चेक कर लिया करो, क्योंकि मैं कुछ उसमें इंपॉर्टेंट और भी रिलेटेड वीडियोज़ के लिंक या पीडीएफ के लिंक दे देती हूँ, जिससे कि आपको आसानी होगी, आप आसानी से पीडीएफ डाउनलोड कर लें, ठीक है। और हर वीडियो की पीडीएफ मैं उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ, तो आप लोग एक बार चेक कर लिया करो, ठीक है। और, और आगे देख लेते हैं आगे क्या है। आगे आपका एक क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है, ये एक क्वेश्चन दिया है आपका, जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, he says comma inverted comma honesty is the best policy. ये जो आपका क्वेश्चन है ये एक ऐसा सेंटेंस है, ये एक डायरेक्ट सेंटेंस है, ओके। अब आपको ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं ये सभी कन्वर्ट हो, हो गए हैं किसमें, इनडायरेक्ट में, ठीक है। अब आपको इसमें बताना है कि कौन सा करेक्ट आंसर है इनडायरेक्ट सेंटेंस में, ठीक है। अब इस क्वेश्चन का मैं आंसर यहाँ पे नहीं बताने वाली हूँ, इसका आंसर आप लोग दोगे, कमेंट में आप लोग बताओगे इसका आंसर कौन सा इसका आंसर करेक्ट है। ध्यान से एक बार आप इस क्वेश्चन को पढ़ लो, इस क्वेश्चन को पढ़ो, इसके आंसर्स देखो कौन सा करेक्ट आंसर है, ये आप सभी लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और मैं आप सभी लोगों के कमेंट्स पढ़ूंगी भी और उसमें देखूंगी कितने लोग इसका सही जवाब देते हो, सही नहीं भी देते हो, जैसा भी देते हो, लेकिन आंसर सभी को देना है, याद रखना। अगर आप लोग अच्छे खासे आप लोगों के कमेंट्स आते हैं, जवाब आते हैं, तो फिर मैं आगे की वीडियोस लेके आऊँगी। अगर मुझे ऐसा लगेगा कि आप लोगों को कोई ख़ास, आप लोगों को इस वीडियो से हेल्प नहीं हो रही है या कुछ अच्छा खासा रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, मैं बेकार में टाइम वेस्ट कर रही हूँ English का क्लास लेकर के, मैं बाकी सब्जेक्ट की क्लास कवर करा, कवर करा दूँ। और जो कुछ और भी यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट हैं जो वो सब्जेक्टिव एग्ज़ाम है, वो बोलते हैं मैम सब्जेक्टिव पेपर बनाइए, थ्योरेटिकल मतलब किस तरीके से हमें आंसर फ्रेम करना है, तो हम बाकी सब बच्चों को भी ध्यान दें, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है, आगे की क्लासें आप लोगों के ऊपर डिपेंड करती हैं कि आप लोग क्या चाहते हो, जैसा कुछ हो आप लोग अपने रिप्लाई जो है कमेंट में देना, आप लोग अपनी राय जो है कमेंट में देना कि आगे के हम क्लासें किस तरीके से लेके आएँ।
आज की क्लास में अगर कुछ छूट गया होगा वो भी हमें बताना कमेंट में कि मैम ये चीज़ आपने छोड़ दी है, या इस तरीके से, अ, BLLB 1st Semester में पेपर आया था वहाँ पे ये टॉपिक आए थे, ठीक है। कोई अगर आपका एक्सपीरियंस हो आप शेयर कर सकते हो, जिससे बाकी बच्चों को भी हेल्प हो जाएगी, ठीक है। तो आज की क्लास कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। मुझे अच्छा लगेगा आप लोग अगर कमेंट करोगे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक तो कर ही देना आप लोग, ओके। तो चलिए, thank you so much for watching this video. See you in the next video. Till then bye bye, take care.